जिन्होंने शरीर के दम पर प्रसिद दिपाई, जिनको शरीर के नाते जानते हो, उन फिल्मी सितारों की जवानी की और बुढ़ापे की तस्वीरें देख लिया गरो, देख क्या है स्पष्ट हो जाएगा, देभाव से मुक्त होने का अच्छा तरीका है, कोई सुपरस्टार हो देख लो आजकल कैसे लगते हैं, सतर के दशक के किसी सुपरस्टार की आज की तस्वीरें देख लो, या उस जमाने की कोई तारिका हो, उनकी आज की देख लो तस्वीर, उनमें से बहुत सारी तो आजकल तस्वीरे खिचवाती ही नहीं ला जाती है पहले कहते थे कि अरे सुन्दर तुचा, आकरशक, मास, देह, उभार, नाभी इनसे आकरशक क्या होता है फिर बोले अरे खाल इस खाल से क्या चूमा चाटी करनी जिस खाल के ठीक नीचे मल, मवाद, पित, मूत्र, तमाम तरह की रज यही बैठे हुए है बस उदिख नहीं रहे है इतनी पतली सी चमडी की चादर है उस चादर के पीछे छुपा हुआ है मल, मूत्र इसलिए दिख नहीं रहा है क्या चाटे जाएं उस चमडी को चाटते वक्त ख्याल नहीं आएगा कि चमडी के ठीक पीछे क्या है जिसको यह विचार आने लग गया वो कैसे अब देह भाव में जी लेगा बता हो और किसी को तुम्हारी देह का पता हो ना हो तुम्हें तो पता ही है औरों से तो हम बहुत सारी चीज़ें छुपा जाते हैं औरों के सामने आते हैं तो अपना आख कीचर पोच के आते हैं ना खूना खून काट लेंगे गंदगी साफ कर लेंगे भरी सभा में पाद भी मारेंगे तो जरा छुपके मारेंगे कि किसी को पता ना चले बड़ी बेमानी की बात है नो, दूसरों को रिजहाने जा रहे हो, दें दिखाके, और जिसको रिजहाने जा रहे हो, उससे मिलने से ठीक पहले, गलगर गलगर माउथ फ्रेशनर किया है, तुम जानते हो ना कि तुम्हारे मूँ से कितनी बदबू उठती है, सभी के मूँ से उठती है, और फिर भी तुम मूँ में नकली खुश्बू बसा रहे हो, कि तुम दूसरे को धोखा दे रहे हो, या अपने आपको दे रहे हो, और फिर ऐसे ही रिष्टे तूटते है, बड़ी निराशा आती है, जटका लग जाता है, शुरू शुरू में तो दात चमका के, और कुल्ला मंजन करके और लिस्टरीन डाल के पहुँचते थे, फिर जब रिष्टा जम गया, तो एक दिन ऐसे ही पहुँच गए, उनियन डोसा खाके, और बोले प्रियतमा चुम्बन, ये प्रियतमा अगर उस क्षण के बाद भी देभाव में जिये, तो ये नर्क की अधिकारी है, इसका पूरा हक है कि इसको नर्क ही मिले, जिसे जगना होगा, जिसे चेतना होगा, वो उस क्षण में जग जाएगी, कहेगी ये है सलियत, सिधार्थ राजकुमार के साथ हुआ था ऐसा, उनके पिता कुछ रिष्यों ने आगाहा करा था, कि आपका बेटा सन्यासी निकल सकता है, कुछ देखे होंगे उसके लक्षण, तो पिता ने बड़ा बंदोबस्त किया, उसको कभी दुख मैसूजना होने दें, उसके लिए भोग विलास के सबसाधा निकठे कर दिये, और राज जी की जो सुन्दर सुन्दर लड़कियां थी, उनको बुलाते और कहते ये, मेरे बेटे के साथ रहो, दोस्ती करो, राग रंग हो, नाच गाना हो, कहानी है, जानता नहीं, कहानी है कि एक रात ऐसे ही, देर तक चला नाच गाना, मदेरा इत्यादे भी रही होगी, तो जितनी लड़की आई थी, उनको बुलागी, शायद सिधार्थ ने भी पी होगी, सब अपने बेहोश पड़े हैं, बहुत देर रात, करीब-करीब भोर, अचानक सिधार्थ की नीन्द खुली, होश आया, और उस सब रूप सी सुन्दरियां, अवल नंबर की, उनको बुलाया गया था, अब वो सब बेहोश ढुलकी पड़ी थी, और मैं कलपना कर रहा हूँ, किसे धार्थ ने बिलकुल फटी-फटी आँखों से देखा होगा उनको, कि कहां गया इनका रूप, किसी का पूरा काजल और जो कुछ भी मुँपे मल रखा है, चाओ, खड़िया, वो सब धुला हुआ है, किसी के मुँँ से लार बह रही है, किसी के सुन्दर कपड़े और अस्तव्यस्त हो गए है, तो वो और बचसूरत लग रही है, उत तेजक लगने की जगह, कोई मुँ फाड़े पड़ी होई है बेहोशी में, कोई खुराटे मार रही है, किसी ने इतनी पी लिये कि उसने उल्टी-उल्टी कर दियो, अपनी उल्टी में लत्फत पड़ी है, वमन करके सिधार्थ नहीं ये सब देखा, ठीक, अगर ये है रूप की असलियत, नहीं चाहिए रूप, रूप भी तभी सुहाता है, जब बड़ी तयारी करके आता है, सब पुरुषों के लिए निश्चित होना चाहिए, कि स्त्रियों के ब्यूटी पार्लर में कम से कम तीन महीने काम करें, ये वेवस्था बननी चाहिए, जाके देखो तो, कि जिस रूप यॉवन के पीछे तुम इतने पागल रहते हो, उसकी हकीकत क्या है, जितने फ़ल और सबजी आरा सोई में नहीं पाए जाते हो, उस स्यादा मूँ पे मले जा रहे है, तुनिया भर के रसायन देह पर घिसे जा रहे है, भौहे नोची जा रहे हैं, बाल नोचे जा रहे हैं, बाल रंगे जा रहे हैं, मो मरगड़ा जा रहा है, और चीख पुकार भी मची हुई है, हाई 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 हाई, आसू भी निकल रहे हैं, पर ये कारिकरम होना जरूरी है, ताकि देह आकर शक प्रतीत हो सके, जिसने इस व्यापार को देख लिया, मुझे बताओ, अब वो देह को कीमत कैसे देगा?